मैं doctor Supriya Puranik, test tube baby consultant and practising obstetric and gynaecology more than twenty years. बहुत बार ऐसी हो जाता है कि हम unprotected sex करते हैं, यानी कि कभी कंडोम का इस्तेमाल नहीं होता है या जो हम रेगुलर तौर पे गर्भ निरोधक गोलियां ले रहे हैं वो हम नहीं लेते हैं और हम सेक्स करते हैं, साथ में रहते हैं, लेकिन हमें प्रेगनेंसी बिल्कुल नहीं चाहिए होती है, तो हम इमरजेंसी contraception का इस्तेमाल करते हैं जिसे हम Morning after pill कहते हैं। तो आइए हम जानेंगे ये इमरजेंसी contraception यानी कि Morning after pill क्या होती है। गर्भ निरोधक गोलियों में जो estrogen और progesterone एकदम हल्की सी थोड़ी मात्रा में रहते हैं, इसीलिए हम इसको low dose oral contraceptive pills बोलते हैं। तो वैसे ही दो hormones estrogen and progesterone emergency contraceptive pill में रहते हैं, लेकिन वो ज़्यादा मात्रा में होता है, यानी कि इन दोनों हार्मोन्स की मात्रा emergency contraceptive pill में ज़्यादा होती है। तो आइए हम जानेंगे ये दो हार्मोन्स प्रेगनेंसी रोकने के लिए कैसे मदद करेंगे। ये दो हार्मोन्स का ज़्यादा मात्रा में सेवन करने से ओवरी से जो अंडा निकलता है, जिसको हम ovulation बोलते हैं, वो ovulation की रोकथाम करता है। दूसरी महत्वपूर्ण बात, ये गर्भाशय के मुख पे जो थिक म्यूकस रहता है उसको और भी गाढ़ा करता है ताकि स्पर्म की एंट्री ना हो। और तीसरी सबसे महत्वपूर्ण बात, ये गर्भाशय के अंदर की जो परत रहती है, जो एंडोमेट्रियम, जिस पे बेबी इम्प्लांट हो जाता है, ये परत में ऐसे कुछ बदलाव करती है कि हमारा एम्ब्रियो वहाँ इम्प्लांट नहीं होता और प्रेगनेंसी के चांसेस कम हो जाते हैं। तो आइए हम जानेंगे हम इसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। जब इंटरकोर्स के दौरान कभी कॉन्डोम फट जाता है तो कंसीव होने के चांसेस रहते हैं, या कभी-कभी हम कोई प्रोटेक्शन लेते ही नहीं हैं और हमें बेबी नहीं चाहिए तो भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इंटरकोर्स के बाद जितना जल्दी आप इसका सेवन करें उसकी इतनी इफेक्टिविटी ज़्यादा रहती है। ज़्यादा से ज़्यादा ये बहत्तर घंटों के अंदर लिया गया तो ही उसके उपयोग होने के चांसेस रहते हैं। तो हमारा ये कहना रहता है unprotected इंटरकोर्स के बाद आप बहत्तर घंटे के पहले आप ये इसकी पहली खुराक लेनी है और दूसरी खुराक बारह घंटे के बाद लेनी है। ऐसे ये दवाइयाँ दो डोसेस में उपलब्ध होती है। जैसे मैंने पहले कहा, वो हमें तुरंत इंटरकोर्स के बाद हमने लिया तो वो ज़्यादा अच्छा रहता है और उसके बाद बारह घंटों के बाद। अभी हम जानकारी लेंगे कि किन्हें ये नहीं लेनी चाहिए। जिसको थोड़ी भी संभावना है, जो पहले से ही प्रेग्नेंट है, तो आपने ये दवाई नहीं लेनी है।
आपका वेट यदि ज़्यादा रहेगा तो ये आपके लिए यूज़फुल नहीं हो सकता। कभी-कभी आप हार्मोन्स को एलर्जिक रह सकते हो तो भी आपको इसका इस्तेमाल नहीं करना है। कभी आप ऐसी कुछ दवाइयाँ लेते हो उनके इंटरैक्शन से, कभी-कभी आप मिर्गी की यानी कि एपिलेप्सी की दवाई लेते हो तो उसकी वजह से भी इसका इफ़ेक्ट कम होने के चांसेस रहते हैं और प्रेगनेंसी होने की संभावना अधिक रहती है। आमतौर पे देखा जाए तो इसकी इफ़ेक्टिविटी लगभग 75% से 85% तक ही रहती है और वो भी आप कौन से टाइप की दवा इस्तेमाल करते हो इसके ऊपर निर्भर करती है। लेकिन मेरी महत्वपूर्ण सलाह ये रहेगी कि आप इसका बिल्कुल रूटीन तरीके से इस्तेमाल आपको नहीं करना है, क्योंकि इसका फेल्योर रेट भी ज़्यादा है। ये लेने के बावजूद भी आप प्रेग्नेंट हो सकते हो। यदि आप इसका इस्तेमाल करते हो और 3 हफ्तों तक आपकी मासिक चक्र शुरू नहीं होता तो आपको तुरंत डॉक्टर से मिलना है। डॉक्टर आपकी प्रेगनेंसी टेस्ट करेगा और जब 3 हफ्तों में पीरियड्स नहीं होते हैं तो आप प्रेग्नेंट रहने की संभावना रहती है। तो उसके बाद आपको तुरंत सोनोग्राफी करके देखना है कि आप प्रेग्नेंट हो या नहीं और प्रेगनेंसी का लोकेशन कहाँ है, ये प्रेगनेंसी गर्भाशय में है या वो एक्टॉपिक प्रेगनेंसी यानी कि ट्यूब में है। अभी हम जानेंगे ये इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्शन यानी कि morning after pill के साइड इफ़ेक्ट्स क्या रहते हैं। इसका सेवन करने के बाद आपका जी मिचलता है, एसिडिटी हो जाती है, सिर दर्द होता है, कभी आप वॉमिट भी कर सकते हो, लेकिन गोली का सेवन करने के बाद 2 घंटे के अंदर वॉमिटिंग हो जाता है तो आपको ये दवाइयों का डोज वापस से लेना है। लेकिन इसके सेवन करने का एक ड्रॉबैक है, ये हमारी मेंस्ट्रुअल साइकिल को यानी कि मासिक चक्र को थोड़ा बिगाड़ता है, क्योंकि इसका सेवन करने के बाद 2 से 3 दिन में हमें कभी हल्का सा स्पॉटिंग महसूस होता है या कभी लगातार स्पॉटिंग महसूस होता है या कभी ब्लीडिंग होना शुरू हो जाता है और वो ब्लीडिंग रुकता नहीं है, तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। साथ ही साथ मुझे आपको ये भी बताना है, कंडोम का इस्तेमाल करने से जैसे सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज़ की हम रोकथाम करते हैं, वैसे ये इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल लेने के बाद आप एसटीडी को यानी कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज़ जो यौन संबंध से होने वाले डिसीज़ रहते हैं उसकी हम रोकथाम नहीं कर सकते। तो आज इस वीडियो में हमने जान लिया कि इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्शन क्या रहता है, उसकी एक्शन क्या होती है, उसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या रहते हैं और हमें ये कैसे लेनी है। इसके बारे में आपके कोई प्रश्न रहेंगे तो हमें ज़रूर लिखिए और हमारी ये pregnancy, gynaec, infertility related video ज़रूर देखते रहिए। उसके साथ ही अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ टेलीग्राम पे जुड़ जाइए। धन्यवाद।